पुलिस ने पोस्ट माटम रिपोर्ट के अधार पर परिजनों को कारवाई का आस्वाशन दिया है रखना पुर्वान निवासी चित्रा उम्र 20 वर्ष इंटर की छात्रा थी मामी नैना ने बताया कि पिता प्रेम संकर की कुछ सार पहले ही मौत होने के पाद वह पार्ट टाइम में इलाके के कुछ सहलियों के साथ साधी बरातों में वेलकम गल का काम करती थी दो दिन से उसका स्वास्त कुछ गड़बर था प्रावेट क्लीनिक में दिखाने के बाद भी अराम ना मिलने पर पास ही रहने वाली दो सहलियों को इस विशय में बताया था बुद्वार को दोनों सहलियों इनोवा से लड़कों के साथ उसके घर पहुची और किसी मजार पर ज़ाड़ फुक करवाने की बात कहकर अपने साथ ले गई देश शाम को एक सहली ने फोन पर तब्यचादा बिगरने पर अपने घर ले जाने की पात बताई इस पर चित्रा के दो छोटे भाई अनुश्वा हरसित बहन को लेने सहली की घर पहुचे वहां से प्राविट अस्पताल ले जाने को निकले लेकिन चित्रा ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया थाना प्रभारी चनारधन प्रताप सिंग ने बताया कि परिजनों ने सहलियों पर हत्या का आरोप लगाया है दोनों को हिरासत में लेकर पुष्ट आच कीचा रही है पोस्ट माटम रिपोर्ट की अधार पर आगे की कारवाई कीचाएगी पिरो रिपोर्ट आईपेन गोदी ले चलो गोदी लेकी गया डॉक्टर ने दो डॉक्टर की पार ले गए डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि यह नहीं बचपाएगी उसके पूरे सरीर में नीला पड़ा जिससे उसको मारा गए बाउपुर्वा में 112 नंबर पर यह सूचना आई थी कि चित्रा नाम की लड़की है जो अपनी दो सहीलियों के साथ और एक लड़के के साथ कहीं गए थे और पिछले दो तिन दिन से समफता वो बिमार चल रही थी तो उनके माता पिता का कहना है कि उसका गलत इलाज करवाने के कारण उसकी मृत्य हुई है इसी कोरीज को रखते हुए पोस्टमाटम करवाया जा रहा जो माबाप उसकी तहरीर देंगे उस तहरीर के बेसिस पे मुकदमा कायम होगा पी-एम होगा और जो इनके साथी थे उ झाल